Thought of the day श्रद्धा रख, सब्र कर, तुम्हारे साथ कुछ अच्छा होने वाला है। ओम साई राम। टीम साई पूजा की ओर से मैं प्रीति आप सब भक्तों को शत शत प्रणाम करती हूँ और टीम साई पूजा की ओर से साई पूजा चैनल पर आप सब भक्तों का स्वागत करती हूँ। टीम साई पूजा आप सब भक्तों के लिए लेकर आई है बाबा के परम भक्त। आज हम जानेंगे बाबा के परम भक्त राय बहादुर हरि विनायक साठे जी के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या संदेश मिलता है। तो आइए शुरू करते हैं। साठे जी पहली बार शिरडी आए तो बाबा खुद तांगा और तांगे वाला बन गए थे। नीम वृक्ष के आसपास की भूमि श्री हरि विनायक साठे ने मोल ले ली और उस स्थान पर एक विशाल भवन का निर्माण किया, जिसका नाम साठेवाड़ा रखा गया। बाहर से आने वाले यात्रियों के लिए वह वाड़ा ही एकमात्र विश्राम स्थान था, जहाँ सदैव भीड़ रहा करती थी। नीम वृक्ष के नीचे चारों ओर चबूतरा बांधा गया। सीढ़ियों के नीचे दक्षिण की ओर एक छोटा सा मंदिर है, जहाँ भक्त लोग चबूतरे के ऊपर उत्तराभिमुख होकर बैठते हैं। ऐसा विश्वास किया जाता है कि जो भक्त गुरुवार तथा शुक्रवार की संध्या को वहाँ धूप, अगरबत्ती आदि सुगंधित पदार्थ जलाते हैं, वे ईश कृपा से सदैव सुखी होंगे। यह वाड़ा बहुत पुराना तथा जीर्ण शीर्ण स्थिति में था तथा इसके जीर्णोद्धार की नितांत आवश्यकता थी, जो संस्थान द्वारा पूर्ण कर दी गई। जहाँ पहले एक छोटी सी कुटी भी नहीं थी, वहाँ तीन तीन वाड़ों का निर्माण बाबा की कृपा से हो गया। इन सब में साठेवाड़ा जो साठे जी के द्वारा बनवाया गया था, पूर्व काल में बहुत ही उपयोगी था।
ओम साई राम। तो आज हमें हरि विनायक साठे जी के जीवन से क्या शिक्षा मिली? हमें यह शिक्षा मिली कि बाबा पर भरोसा रखो, बाबा स्वयं हमारे काम बनाएंगे और हर विघ्न बाधा को दूर करके कार्य को सफल करेंगे। ओम साई राम। कृपया साईं पूजा चैनल के साथ यूं ही जुड़े रहें, क्योंकि कल हम लेकर आएंगे एक और परम भक्त के बारे में और जानेंगे कि उनके जीवन से हमें क्या शिक्षा मिलती है। ओम साई राम। अनंत कोटि ब्रह्मांड नायक राजाधिराज योगी राज परम ब्रह्म श्री सच्चिदानंद सद्गुरु श्री साईनाथ महाराज की जय। ओम साई राम, जय साई राम।